अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to the Maryam food diaries. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आपके दस्तरख़्वान को हरा भरा रखें, हमेशा सजाए रखें। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ हम चलते हैं अपनी रेसिपी की जानिब। आज मैं आपको White Chana Chaat बनाना सिखा रही हूँ, KarachiSpecial White Chana Chaat। ये EidSpecialRecipe है, आप इसे बनाइएगा ज़रूर और ट्राई करके मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। इसके लिए जो हमें अज्जा चाहिए इसमें शामिल हैं उबले हुए सफ़ेद चने, ये 750 ग्राम है। इसे मैंने रात में सोडा लगा कर रख दिया था और फिर सुबह में इसे मैंने बॉईल कर लिया। ये देखें कितने अच्छे बॉईल हुए हुए हैं, बिल्कुल गले हुए हैं। चने गले हुए होने चाहिए अच्छी तरह से, कच्चे चने बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। ये इमली का गाढ़ा गाढ़ा रस एक कप, ये उबले हुए चने का जो पानी था उसी में मैंने इमली को भिगो के रख दिया था। उबले हुए आलू एक कप, इसे मैंने कलर लगा लिया है। सॉल्ट टू टेस्ट, चाट मसाला वन टीस्पून, ज़ीरा हाफ टी स्पून, कुटी हुई लाल मिर्चें वन टीस्पून, सात पिसी हुई लाल मिर्चें हैं हाफ टी स्पून, धनिया पुदीना और हरी मिर्चें टू टू टेबल स्पून। धनिया पुदीना मैंने काट लिया है। ये हरी मिर्चें जो हैं ये दो बड़ी हरी मिर्चें थीं और एक छोटी हरी मिर्च थी। उबले हुए चने लेंगे, इसके अंदर ये तमाम मसाले ऐड कर देंगे। ये इमली का गाढ़ा गाढ़ा रस जो कि हमने चने के पानी में बनाया था, इससे बहुत अच्छा सूपी टेस्ट आता है। ये धनिया पुदीना और हरी मिर्चें आधी हमने इसमें ऐड की हैं और थोड़ी हमने गार्निशिंग के लिए रख ली हैं। और आलू भी हम ऊपर से डालेंगे। चनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इन तमाम मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उबले हुए आलू हम ऊपर से सजाएंगे। ये धनिया पुदीना, कटी हुई हरी मिर्चें वो जो हमने रख ली थी पहले, ये सब वो चीज़ें हैं। अब हम गार्निशिंग करेंगे, इसे अच्छी तरह से सजाएंगे। इसे आप ईद वाले दिन बनाइएगा, कराची वाले ईद वाले दिन बड़े शौक़ से खाते हैं ये चने। इसे ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये हमारी चना चाट बिल्कुल रेडी है। इसमें हम ऊपर से थोड़ा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे। चाट मसाला बहुत अच्छा लगता है इसमें, ज़रा अच्छा सा चटपटा सा जायका हो जाता है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप मत डालें इस पर, लेकिन ज़रा अच्छा सा जायका हो जाता है, मुझे बहुत पसंद है जी। तो ये हमारी चाट बिल्कुल रेडी है। इसे आप बनाएं, खाएं और अपना फीडबैक देना ना भूलें। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to hit the bell icon. Maryam Food Diaries, thank you.